Hello friends, welcome back to my channel pratibha bagiya। और आज मेरी बगिया में आप देखेंगे कि गर्मी की सब्जियों की Update और हार्वेस्टिंग की मुझे कितनी अच्छी हार्वेस्टिंग मिली है। और ये देखिए तुरई लगना शुरू हो गई है। ये देखिए बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग होना शुरू हो गई है, काफ़ी हेल्दी चल रही है सब्जियां। और देखिए खीरा, खीरे में भी फ्लावरिंग होने लगी है और बहुत सारी फ्रूटिंग तुरई में हुई है। और जो करेले की बेल वगैरह हैं, मिर्ची है, सभी में बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। और ऑर्गेनिक तरीके से उगाने का ये फ़ायदा है कि आप हर एक तरह का वेस्ट अपने गार्डन में यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग मिलती है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये बरबट्टी के पौधे हैं और कुछ ग्वार फली है। और यहाँ पे देखिए सारी सब्जियाँ लगाई हुई हैं, कुछ करेले के पौधे लगाए हैं तो ये मैंने वहाँ पे ट्रेलिक्स की तरह बना दिया है और बहुत हैवी प्लांट नहीं होता है। और ये देखिए भिंडी में भी फ्रूटिंग फ्लावरिंग होने लगी है, भिंडी के पौधे बहुत छोटे हैं अभी। और ये देखिए ये बैगन का पौधा अभी पानी डालने आई हूँ और पौधे थोड़ा सा लटक गए हैं और बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है। ये देखिए ये एक फ्रूट थर्माकोल बॉक्स के अंदर लगा हुआ था तो तोड़ने में थोड़ा देरी हो गई और उसका कलर थोड़ा फेड हो गया। इस तरह से कलर जाने से पहले आप सब जब बैगन चमक रहे हैं तभी तोड़ लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है। और बंदर भी खूब मज़े लेते हैं सब्जियों का। और यहाँ पे भी देखिए मैंने कर ये खीरे की बेल लगाई हुई है और इसको पुराने दुपट्टे लंबे लंबे स्ट्रिप में फाड़ करके मैंने इनकी ट्रेलिक्स बनाई हुई है। और ये बोरी देखिए पूरा वेस्ट से मैंने भरा हुआ है और इसमें पूरा ऊपर तक मैंने वेस्ट भरा हुआ था। फिर उसके बाद चार से पाँच इंच मैंने मिट्टी भर के लौकी की बेल लगा दी हुई है। नर्सरी मेरे पास तैयार थी। और यहाँ पे देखिए कर ये जो खीरा है, खीरे में फ्रूटिंग हो रही है। और यहाँ ये करेले की बेल है, इसको भी चढ़ने के लिए मेरे पास जो भी पुरानी रस्सियाँ वगैरह थी पिछले साल की लगी हुई, वो यहीं पे बंधी हुई थी, उन्हीं में मैंने चढ़ा दिया है। और ये जो स्ट्रिप फटी हुई लग रही है, ये मैंने पुराने दुपट्टे को फाड़ के वही रस्सी की तरह यूज़ कर लिया है। यहाँ पे देखिए ये सभी पे बहुत अच्छी करेले की बेल ऊपर चढ़ती जा रही है, फ्लावरिंग भी हो रही है। फ्लावरिंग अभी केवल फीमेल फ्ला मेल फ्लावर हैं और फीमेल फ्लावर अभी नहीं आ रहे हैं, तो धीरे-धीरे आने लगेंगे। और यहाँ पे भी देखिए कुछ सब्जियाँ लगी हुई हैं, धनिया लगी हुई है, ये इसमें एक बैगन का पौधा है और काफ़ी अच्छी इसमें भी फ्रूटिंग हो रही है। मैंने इसमें से तीन से चार बार फ्रूटिंग ले ली है। और ये देखिए बहुत ही अच्छा बैगन लगा हुआ है, छोटे छोटे फ्रूट इसमें बहुत सारे लगे हुए हैं। और ये मिर्ची का पौधा देखिए, इसमें अभी छोटी छोटी सी बर्ड्स बनने लगी हैं। और यहाँ पे देखिए ये तुरई की बेल मैंने कुछ नर्सरी लगाई हुई थी, लेकिन अच्छी ग्रोथ नहीं हुई है, तो मैंने फिर से बीज, अच्छे वाले बीज डाल दिए हैं। और ये बेल जो छोटी छोटी सी हैं उनको मैं निकाल दूँगी। और ये एक, एक लौकी की बेल है, इसमें भी फ्लावरिंग होने लगी है। देखिए ये एक मेल फ्लावर आया हुआ है। और यहाँ पे देखिए तुरई, इसमें भी फ्रूटिंग हो रही है और बहुत अच्छी फ्रूटिंग चल रही है, काफ़ी हेल्दी पौधे हैं। और जो जो भी सब्जियाँ मुझे मिल जा रही हैं मैं तोड़ती भी जा रही हूँ। भिंडी दो चार मिलेगी और अभी भिंडी ढेर सारी नहीं लगी हुई है। और उसके पौधे जो भी हैं, कुछ पत्तियाँ ख़राब हो गई हैं और मैं उस पर ऑर्गेनिक चीज़ों का छिड़काव कर रही हूँ, लहसुन प्याज का पानी बना करके। और ये देखिए ये पिंक कलर का गुड़हल है, देसी वाला, और काफ़ी अच्छी इसमें देखिए गुच्छों में कलियां आई हुई हैं। एक बार फ्लावरिंग कर चुका है ये। और पूरा गार्डन काफ़ी हेल्दी चल रहा है। ऑर्गेनिक चीज़ों से आप बहुत अच्छा चला सकते हैं अपना गार्डन और बिल्कुल बहुत ही अच्छा लगता है, काफ़ी मज़ा आता है इस तरह से गार्डनिंग करने में। और एक साथ इतना सारा कुछ मैंने इतना बड़ा गार्डन नहीं लगाया है, धीरे धीरे करके मैंने दो चार पॉट्स से शुरू किया था और धीरे धीरे आज इतना ज़्यादा पॉट मेरे पास हो गया है कि मैं अगर पानी देती हूँ तो एक से डेढ़ घंटा लगता है मुझे केवल पानी देने में। और देखिए कुछ भिंडी मिल रही है। और ये टिकोमा, टिकोमा तो बम्पर फ्लावरिंग करता है। और यहाँ पे भी देखिए कुछ भिंडियाँ मिल रही हैं, शुरू हो गई हैं। और ये देखिए पत्तियाँ जो ख़राब हो गई हैं इनको मैं कट करके निकाल दूंगी तो फिर से पौधा जो पत्तियाँ आएंगी वो हेल्दी होंगी। और फ्रूटिंग हमेशा तोड़ते रहें, जितनी फ्रूट्स तैयार हो जाएं पौधों पर, किसी भी सब्जी के पौधे हों जिन पे फ्रूट, सभी पौधों से फ्रूट तैयार जो होते हैं वो उनको ज़रूर तोड़ लें ताकि वो पौधा अपनी एनर्जी और फ्रूट्स बनाने में लगाए। यहाँ पे भी कुछ बरबट्टी के पौधे लगाए हैं मैंने। यहाँ देखिए पुराने टमाटर के पौधे हैं ये ये पूरा सर्दी भर मुझे काफ़ी अच्छी हार्वेस्टिंग दिए हैं और अभी भी इनमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग हो रही है। कुछ नए पौधे मैंने लगाए हैं तो इनको भी मैंने निकाला नहीं है, बस जो कुछ भी ब्रांचेज लीव्स वगैरह सूखी हुई थी सभी को साफ़ कर दिया था और फिर से इनमें प्रूनिंग वगैरह करके और फिर से देखिए ये बहुत अच्छी फ्रूटिंग कर रहे हैं। तो सब्जियां दो ही चार जो भी मिले उनको ज़रूर तोड़ते रहें। और यहाँ पे देखिए मैंने पत्ता गोभी लगाई हुई है, एक बॉक्स में तीन पौधे लगाए हैं, तो जो तैयार हो जा रहे हैं उनको तोड़ती जा रही हूँ। इनमें फ़िलहाल दो मैं तोड़ने वाली हूँ, आज नहीं तोड़ूंगी, फिर कभी तोड़ूंगी तो ज़रूर दिखाऊंगी। कुछ मिर्चें भी तोड़ ली हैं और मिर्च ये जो घर की सूखी हुई मिर्च होती है उसी के बीज को लाके मैंने डाल दिया था। तो दो तीन तरह की मिर्च मेरे गार्डन में लगी हुई हैं। और गोल वाली जो चेरी चिली होती है उसको भी मैंने लगाया है, एक ही पौधा है, आगे आप देखेंगे।
तो सब्जियां तोड़ते ही रहें और इस तरह का जो भी वेस्ट वगैरह में लगा हुआ पौधा वो काफ़ी अच्छा हार्वेस्ट देता है। ये पुराना पौधा है मेरा, जो बैगन का पौधा है जिसमें से मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ। ये दो साल, ये दूसरा साल है और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग दे भी रहा है। फ्रूट्स थोड़ा छोटे हो जाते हैं लेकिन फ्रूटिंग आपको बराबर मिलेगी। बंदर वगैरह ना परेशान करें तो काफ़ी अच्छी हार्वेस्टिंग मिल जाती है। तो देखिए बंदरों की डर से ही मुझे कुछ छोटे बड़े जो भी फ्रूट्स मिल जा रहे हैं मैं उनको तोड़ ले रही हूँ। और हमेशा ऑर्गेनिक चीज़ों का ही यूज़ करें। देखिए बोरियों वगैरह में भी मैंने लगाई हुई हैं कुछ सब्जियां, जो टमाटर के पौधे हैं, लौकी है। तो जो वेस्ट आपके घर में निकल रहा है वो सभी को आप निकाल लें, तोड़ते सभी में आप सब्जियां लगा सकते हैं। और ये देखिए ये टमाटर, टमाटर में काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग निकल रही है और लगी हुई है और बहुत अच्छी फ्रूटिंग ये पूरा सर्दी भर दिया हुआ है मुझे। और देखिए अभी भी इसमें जो भी टमाटर लगे हैं अब धीरे धीरे पकने लगे हैं। काफ़ी अच्छे साइज़ के टमाटर आए थे इस पौधे में, ये आप इस हार्वेस्टिंग को देख के समझ पा रहे होंगे। तो जो घर में टमाटर यूज़ होता है उन्हीं के पल्प को मैं यूज़ कर लेती हूँ सीडलिंग के लिए। और इस तरह से सब्जियाँ तैयार हो जाती हैं घर के बीजों से। जो बड़े साइज़ के टमाटर हों उन्हीं के पल्प को आप डाल के उसमें आप सीडलिंग कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे भी कुछ टमाटर मिल रहे हैं। और आप मेरे थर्माकोल बॉक्सेस में ये ध्यान देंगे, मैंने पौधों की जो खाली मिट्टी है यानी इनको मंचिंग कर दी है। मंचिंग करने के लिए मेरे पास जो भी गार्डन वेस्ट में पत्तियां वगैरह झड़ती हैं, नीम वगैरह की ज़्यादा पत्तियां हैं तो नीम की जो भी पत्तियां हैं या कुछ भी हैं आपके पास सूखा मटेरियल जो भी है उनसे आप मंचिंग कर दीजिए तो पौधों में नमी बनी रहती है और पौधे बिल्कुल हेल्दी रहते हैं। नमी हमेशा बनाए रखेंगे तो मुरझाते नहीं हैं पौधे, तो हरे भरे बने रहते हैं। और इस तरह से मंचिंग करके इस तेज़ गर्मी में आप अपने पौधों को बचा सकते हैं। बस उनकी जड़ों के पास से दो चार इंच मंचिंग को हटा दें, मिट्टी को खाली छोड़ दें ताकि जड़ों में हवा लगती रहे। कभी कभी फंगस भी लग जाता है तो इसलिए जड़ों से दूर रखना चाहिए मंचिंग को। मंचिंग करने के बहुत सारे तरीके होते हैं और काफ़ी बेनिफिट्स है। तो ये धीरे धीरे सड़के खाद भी काम करेंगे, खाद का भी, और आपके पौधों को तेज़ गर्मी से बचाएंगे। ये सारे पौधे मेरे ठंडी भर मुझे बहुत अच्छा हार्वेस्ट दिए हैं और अभी भी बहुत अच्छी फ्रूटिंग लग रही है और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग लगी है। ये करेले की बेल देखिए, ये भी काफ़ी अच्छी हेल्दी चल रही है और फ्रूटिंग तो नहीं, अभी फ्लावरिंग हो रही है, केवल मेल फ्लावर आ रहे हैं। और कुछ तुरई के भी पौधे हैं और तुरई में भी फ्रूटिंग हो रही है। देखिए ये फीमेल फ्लावर है और काफ़ी अच्छी तुरई में बहुत अच्छी फ्रूटिंग चल रही है इस समय। और बेल वाली सब्जियों के साथ आप देख रहे होंगे मैंने गेंदा लगाया है, गेंदा ज़रूर लगाएं।
और फ्लावरिंग मिले चाहे ना मिले, लेकिन इसकी मेडिसिनल वैल्यू पौधों के लिए बहुत है। और जड़ में जो गांठों वाली बीमारी हो जाती है वो नहीं लगती है पौधों में। तो बेल वाली सब्जियों के साथ एक गेंदा का पौधा ज़रूर लगाएँ। और इतनी हार्वेस्टिंग देखिए मुझे मिली है। और अभी इधर भी देखिए मैंने लौकी की बेल लगाई हुई है, कुछ तुरई की है और इधर ही टब में मैंने परवल का बेल लगाई हुई है। और ये दो बीज देखिए मैंने लगाए थे तुरई के। तो आगे पीछे आप अगर सीडलिंग कर रहे हैं तो ये पौधे आगे पीछे आपको हार्वेस्टिंग देते रहेंगे। इस तरह से आपको अपने गार्डन से बराबर सब्जियाँ मिलती रहेंगी। अगर एक साथ ही आप सारे सीड्स लगा देंगे तो वो एक साथ फ्रूटिंग देंगे और एक ही साथ सारी फ्रूटिंग देना बंद कर देंगे। देखिए कितनी अच्छी हेल्दी फ्रूटिंग हुई है और सभी में बहुत अच्छे से पॉलिनेशन हो जा रहा है। और यहाँ पे देखिए ये बरबट्टी के पौधे लगे हुए हैं। अब इनमें फ्रूट्स बनने लगे हैं क्योंकि इनमें बर्ड्स आने लगी हैं। और ये देखिए ये शिमला मिर्च का पौधा है। मेरे पास दो ही शिमला मिर्च के पौधे इस बार हैं और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग मिल रही है। दो शिमला मिर्च मैंने उधर के पौधे से निकाल लिया। इसमें ये छोटी छोटी शिमला मिर्च देखिए बहुत सारी लगी हुई है, काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग फ्लावरिंग हो रही है। एक शिमला मिर्च मैंने ये तोड़ ली है और नहीं तोड़ेंगे तो ख़राब होता जाएगा। और यहाँ पे मैंने सीडलिंग की थी टमाटर की और मैंने सारे पौधे निकाल के लगा लिए हैं। और बहुत सारी प्याज हार्वेस्ट की थी, प्याज को भी हटा लिया है। प्याज भी अच्छी हार्वेस्ट मिली थी, आप मेरे वीडियोज़ में देखे होंगे। और ये देखिए मेरा गार्डन बहुत हेल्दी चल रहा है। इस तरह की ऑर्गेनिक चीज़ों का आप यूज़ करें और यहाँ पे इतना अच्छा हेल्दी गार्डन तैयार करने के लिए कोई बहुत पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और काफ़ी अच्छी हार्वेस्टिंग मिल जाती है। बोरियों में देखिए कितनी अच्छी हेल्दी चल रही हैं सब्जियाँ। और उम्मीद है आज की वीडियो, आज की जानकारी, आज की Update आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर ज़रा भी पसंद आती है, ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर जाकर के और सारी वीडियोस में आप देख सकते हैं, उनको शेयर कर सकते हैं। देखिए चेरी चिली भी मेरी बहुत हेल्दी है और आगे आने वाली वीडियोस को भी ज़रूर देखें और आगे आपको पूरी केयर मैं बताऊंगी कि मैं अपने terraceGarden को कैसे मैनेज करती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.